मोधी सरकार ने बादे पूरे नहीं किये, कॉंग्रिस से कह रही है, शंबू बॉर्डर पर आज भी आसु गैस के शेल्स छोड़े गए है पंजाब की किसान दिल्ली कुच के जिद लिए हजारों की संख्या में शंबू बॉर्डर पर इत्था है सरकार दिखाना चाहती है कि केवल पंजाब की किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, ऐसा वहां की किसानों का कहना है भारत एट नाइन देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूं काल जो नरायन, किसानों का हला बोल, खत्मोने का नाम नहीं ले रहा है चोथा दिन है, बहुत सारे आरोप, प्रत्या रोप लगातार बताय जा रहे हैं, लगाय जा रहे हैं, बहुत सारी आवाजे जो हैं, वो लगातार सरकार तक पहुचाने की कोशिश हो रही है आज पूरा दिन किसान आंदुलन पर क्या हुच हुआ उसकी सारी अपडेट हम देंगे तो भारत एट नाइन के साथ आप बरी रहे मोधी सरकार ने वादे पूरे नहीं किये कॉंग्रिस ये कह रही है कॉंग्रिस ने प्रदर्शनकारी किसानों के खिलाब पुलिस के कथित बलप्रियोकी निंदा की और कहाक की सरकार को नियुमतम समधन मूल की गयरंटी देने समेत किसानों की सभी मागे स्विकार करनी चाहिए दो साल से ज़्यादा समय होने पर मोदी सरकार ने अपने वादे पूरे नहीं किये हैं तो आरोब से आज की आंदूलन की दिन की शिरवात होती है शंबू बॉर्डर पर आज भी आसु गैस के शेल्स छोड़े गए हैं पंजाब की किसान दिल्ली कूच की जिद लिये हजारों की संख्या में शंबू बॉर्डर पर इखटा है दूसरी तरफ हर्याना में उन्हें रोकने की जद्दो जहद में लगे हुए हैं इसी रस्सा कस्टी में आज भी शंबू बॉर्डर पर आसु गैस के शेल्स छोड़े गए जुसे कई किसानों को चोटे भी आई हैं गाल किसानों के प्राथमे की इलाज के लिए जगा जगा पर उनाइटेट सिक, खालसा और प्राइवेट मेडिकल संसा से जुड़े मेडिकल स्टॉल्स है इन स्टॉल्स पर बड़ी संख्या में किसान और इस प्रदर्शन में शामिल होने आए युवा स्टॉल्स पर आ रहे हैं सरकार दिखाना चाहती है कि केवल पंजाब की किसान प्रदर्शन कर रहे हैं ऐसा वहां के किसानों का कहना है दरसल चन्डिगेड में कल तीसरे दौर के बैठक बे नतीज आ रही उन्हेंने कहा कि हमारे खिलाफ ताकत का इस्तमाल किया जा रहा है हम सरकार से वही मांग रहे हैं जो हमसे बादा किया गया था सरकार कहती है कि आंदोलन सिर्फ पंजाब का है अगर सिर्फ पंजाब का है तो हर्याना बॉर्डर खोल दो ना राजिस्थान बॉर्डर खोल दो यूपी बॉर्डर खोल दो प्रदर्शन कारी किसानों ने तीन घंटे के लिए एक टोल प्लाजा के पास वो जमा हो गए अगली बैठक में किसानों के मुद्दे सुलजाने की दिशा में काम होगा अनुराग ठाकूर ये कह रहे हैं दरसल किसान के साथ बैठक को लेकर केंद्रि मंत्री अलुराग ठाकूर ने कहा है कि किसानों से चर्चा के लिए अगला दिन रविवार तै किया गया है यानि कि अभी एक दिन और बीच में है उन्होंने कहा कि मुझे अमीद है कि अगली चर्चा सकरात्मक महौल में होगे और हम किसानों के मुद्दे को सुलजाने की दिशा में आगे बढ़ेंगे पियमोदे ने किसानों के लिए कई कदम उठाए हैं ऐसा उनका कहना है हारा कि किसान आज इस बात पर विश्वास नहीं कर रहा है किसान नेता और भारते किसान उन्यन के रास्टिय प्रवक्ता राकेश टिकेट ने शुक्रवार को सेंक्ट किसान मोचा द्वारा दिये गए भारत बंद की अपील पर आईजित विरोध प्रदर्शन में हिस्सा लिया टिकेट ने कहा हम फसलों के लिए MSP की कानूनी गैरंटी स्वामी नाथन समीती की रिपोर्ट को लागू करने किसानों की कर्ज बाफी तमाम मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रही है ये पूछे जाने पर कि क्या उनकी दिल्ली जाने की कोई यूजना है टिकेट ने कहा शनिवार को सिसोली में एक मासिक पंचायद है उसमें आगे की रनीटी तै करेंगे सिसोली ये वही जगा है जहांपर हर बार बैठा कोती है और फिर राकेश टिकेट निकलते हैं दिल्ले की तरह All India किसान Congress Chairman सुखपाल सिंग ने कहा कि एक तरफ उनको पीट रहे हैं दोसी तरफ किसानों को बाच्चीत के लिए बिना रही है किसान कभी बाच से पीछे नहीं हटे उनका कहना है कि देश के सरकार अपने वादों से पीछे जरू हट रही है किसानों ने एक महीने पहले आंदोलन कैलान किया हैं आपको तब बात करनी चाहिए थी पिछले आंदोलन में 600 से जादा किसान मर गए लेकिन बीजोपी सरकार ने एक भी शब्द नहीं बोला भारत बंद का जो असर है वो पंजाब की फिरोस्पूर में भी दिखा यहां प्राइवेट और सरकारी बसों की उनियन की तरफ से बसे नहीं चराए गई यूनियन ने कहा कि किसानों के साथ केंदर का वेभार गलत है केंदर को किसानों की मांगे माननी चाहिए फिरोस्पूर में शुक्रवार को दुकानों और पेट्रोल पंप भी बंद रहे इसके अलावा कईवा निशाने एक ऑंग्रिस के अलावा साधे गए सरकार पर शॉंबू बॉर्डर पर प्रदर्शन कारी किसान के मौत के मामले में अखिलेश सरकार ने मोधी सरकार पर निशाना सा दिया उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा शम्भू बॉर्डर पर प्रदर्शन कारी गुर्दास पुर के सरदार ग्यान सिंग के मौद बहुत दुखत है सुप्रीम कोड भाजपस से लेक्टरोल बॉंड के साथ किसान आंदोलन में हुई किसानों की मौद का हिसाब भी मांगे जीवन देने वाले का जीवन लेने वाले लोगों का अब अंत समय आ गया है अरोप रत्यारोप का दौर लगातार जारी दहा इधर किसान नेता कह रहे हैं कि आंदोलन में अब तक 400 से ज़ादा किसान घायल हुए है उन्होंने कहा कि हमारे खिलाव पूरी टाकत का इस्तमाल हो रहा है हमने समुद्दे को सरकार के सामने उठाया हमारे सोचल मीडिया हैंडल्स बंद किये जा रही है हमें एंटिनेशन कहा जा रहा है हमारे सतर यूट्यूब चैनल्स बंद किये गए सरकार हमारी आवास तो बंद करना चाही रही है हम में दिल्ली जाने के फैसले पर कायम है और हमें दिल्ली जाने से कोई रोक नहीं सकता वहीं राखेश चिकेत ने ये भी कहा कि सरकार डरा धमका कर किसानों के आवाद दबाना चाहती है अगर सरकार किसानों के मांगों को नहीं मानती तो आंदूलन और बढ़ेगा ट्रिकेत ने सरकार उद्योग पत्यों के बीच मिली भगत का भी आरोप लगा दिया है इस सारी बाते सुबह से शिरू हुए शबू बॉडर पर पोलिस किसानों के बीच जड़ब के खबर भी आयी पुलिस के वीडियो भी जारी किया इसे परदर्शनिकारी किसान सरक्षा बलो पर नबभी चर्चा हूई है हम चाहते हैं हर एक मांग पर चर्चा हो किसानों के तरफ से बाच्चीत के लिए 14 लोग गए थे जल से जल हम अपना फेस्बूक पेज और टोटर हैंडर बनाएंगी रविवार को सरकार के साथ अगली वारता होगी हमारे साथ देश के लोग और किसान मज़दूर हैं हमें कोई रोग नहीं सकता भारत बन का असर तमाम जगवों पर नज़र आया बारा बज़े से शाम तीन बे तक सभी चोल फ्री कर रहने की बात कही गई उन्होंने कहा कि शनिवार को तहसील स्तर पर्ट्रेक्टर ट्रॉली रैली निकाली जाएगी तो रविवार को अगली बैठा के सकरात्मक होगी या नहीं ये तो अपने आप में बड़ा सवाल है अभी कुछ कहां नहीं जा सकता लेकिन सरकार को डर है कि यूपी और राजस्थान और अगर इधर हर्याना के किसान भी मिल गए तो दिक्कते और जादा बढ़ सकते हैं तो ये पॉइंट्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं हर्ताल तमाम चीजें तो पंजाब में सबसे जादा असर भातबंद का नजर आया सुभा से ही कोई किसान कोई मजदूर अपने काम पर नहीं गया स्कूर बंद के हलाकि दिल्ली में किसी तरह का कोई असर नजर नहीं आय है आज इस भरबंद को लेकर और तमाम तरह की तस्वीरे भी आज नजर आई थी जगह जगह पर हमने देखा था कि यहां पर ट्राफिक कहीना कहीं जाम था कि किसानों ने अपनी अलग लग मांगों को लेकर 13 परवरी से आंदूलन करने का एलान कर दिया है इस दिन किसान पंजाब और हर्याना से ही थे अब ऐसे में एक सवाल उठता है किसान अंदूलन में पंजाब और हर्याना के ही ज्यादा किसान क्यों शामिल होते हैं अंदूलन और पंजाब हर्याना के किसानों का क्या कोई कनेक्शन है दरसल भारत में रोटी चावल और सबजिया तरफ से जादा धान की खेती की जाती है। सिस्टम पर संकट मंद्राता नजर आया इसलिए किसान MSP को लेकर कानून बनाने की मांग करते रहे एक्सपोर्ट क्या कहते हैं गाउं कनेक्शन के एक रिपोर्ट में इसी सवाल की जवाब में भारत की जाने माने विशेशग्य कहते हैं कि 6% को MSP मिलता है भारत में 94 को नहीं मिलता और उन 6% किसानों में जातर पंजाब भर्याना के किसान है वो आगे कहते हैं कि लगभग 97 प्रतीशत धान और लगभग 75-80% गेहों को सरकार द्वारा खरीदा जाता है नहीं दोसे तरफ भिहार में एक प्रतीशत और यूपी में 7% में कम धान और गेहों की सरकार खरीदी होती है राजेस्थान की बात करें तो यहां सरकार द्वारा 4% के आसपास गेहों खरीदा जाता है किर्शी मंतरी के बद पर रहते वे शुद पवार ने एक बार सदन में कहा था कि भारत के 71% लोगों को MSP के बारे में कोई जानकारी है ही नहीं और क्योंकि उन्हें इस बात की जानकारी ही ही नहीं तो उन्हें इसका फायदा भी नहीं मिल रहा साल 2020 की बात कर लेते हैं दिसंबर महीने में देश के उभुगता मामले और खादे और साब जिने की वत्रल मंतरी प्यूज को इलिए अपने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्सपर ट्विट करते हो बदाय था साल 2020 के दिसंबर तक के इन्जी सरकार ने पूरे देश में 344.86 ळाग मिट्रिक टन का धान खरीड़ा था इस साल की धान के खरीद पिछले साल यानी की 2019 में 282.66 लाग मिट्रिक टन से 22% जाधा है अब इस 344.8 लाक मिट्रिक टन धान के बदले सरकार ने अलग लग राज्यों के लगबग 35 लाक किसानों को 65.11 करोड रुपए का मित्तान किया इस 35 लाक किसानों में से पंजाब का यूगदान करीब करीब साथ पतीशत था साल 2014 में भारत में जब N.D. की सरकार सक्ता में आई थी उस वक्त सांस शांता कुमारी के अगवाई में एक हाई लेवल कमीटी का कठन किया गया इस कमीटी ने एक साल बाद यानि कि 2015 में भारते अकाद देनियाम और MSP को लेकर सरकार को एक रिपोर्ट सौपी थी जिसके अनुसार साल 2012-2013 में गियों और धान की बिक्री करने वाले नभ्य मिलियन किसान थे लेकिन उन में से केवल 5 प्रतिशत किसानों नहीं MSP पर सरकार पक्री उपच बेची थी इसके लावा साल 2016 में Think Tank नीती आयूम ने भी MSP पर जो रिपोर्ट जारी की थी उसके अनुसार 80 प्रतिशत किसानों को ये इस बात की जानकारी भी नहीं थी कि सरकार कहीं फसलों पर MSP देती है लेकिन बुआई सीजन से पहले सभी एक कीमत से 10% किसान ही वाकित थे अब नियुम्तम समर्थन मूल क्या है बार बार इस पर चर्चा हो रहे हैं तो एक बार फिर से इस पर नजड़ डाल लेते हैं MSP का मतलब है minimum support price ये सरकार द्वारा तेकिए गए किसानों के फसल की किमत है आसान भाषा में समझते हैं तो भारत की जनता तक पहुँचने वाले सरकार किसानों द्वारा उपजाय अनाज को MSP पर खरीती है फिर इसी अनाज को सरकार राशन विवस्था या ने योजिनाव के तेयर जनता तक पहुँचाती है यह तमाम बाते जो है वो निकल कर सामने आ रही है अब धीरे-धीरे किसान MSP को समझ रहे हैं और कोई चाता है MSP की गैरेंटी तो आप समझें कि इतना ज़्यादा जरूरी है लेकिन सवाल यह है कि क्या किसान जो है वाकई वज़ा सिर्फ यह है या फिर इसके पीछे कोई बड़ी साज़श है क्योंकि इसको लेकर बड़े खेलकी भी बात लगातार की जा रही है क्योंकि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि किसान आंदूलन में दिल्ली कूच की जो कोशिश हो रही है से बीच ये चर्चा है कि बड़े किसानी खेल कर रहे है ये बड़ी-बड़ी महंगी गारियों में चलते हैं जीन्स पहनते इनके पाश बड़े ट्रेक्टर हैं स्मार्टपून हैं लैप्टोप का अस्तमाल करते हैं इस पर किसान कहते हैं कि लगजरी लाइफ नहीं सिर्फ पर लाखों का लून है उनका ये भी कहना है कि ऐसी बातें उनमें फूट डालने के लिए की जा रही है हालग कि किसान से एक मोर्शा ने शुकरवार को भाद बंद का आवान किया पंज़ाब अनियाना बॉर्डर पर बैठे किसान दिली कूछ की जित कर रहे थे इसके चलते बॉर्डर बंद कर दिया गया है सभी बॉर्डर पर बैठे हुए बारिकेटिंग से यहाँ पर लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है और कहीं न कहीं यहाँ पर महंगी चीजों की बात हो रहे थी इसको लेकर किसानों ने जवाब दे दिया है कि हमारे पर लाखों का करजा है हम लगातार आत्म हत्या कर रहे हैं लेकिन हमारी आवाज को सुनने के लिए तैयार नहीं है किसानों का कहना है कि सब ज़्यादा काम करना उन्हें पड़ता है हमें ज़्यादा मरना पड़ता है हम ज़्यादा मर रहे हैं हमें कर्रेक्शन बोर्ड लगाने पड़ते हैं सब कुछ इसलिए हमारे उपर सबसे ज़्यादा लोन है वलंटियर की तरह हमें MSP किसान नेता जवन सिंग बंडेर ने कहा कि पंजाब, हर्याना और पश्चमी यूपी में स्थित किसानों की ठीक है तो ये फसले वहाँ थोड़ी से खरीदी जा रही है अगर यहाँ भी करीबर नहीं होती तो किसानों की हालत से भी ज़्यादा दैनियक हो जाती है इसलिए MSP बहुत ज़्यादा जरूरी है MSP अगर मिलता है तो शायद किसानों की हालत ठीक हो सकती है रविवार का इंतिजार है हलाकि पांच घंटे बेटक चली है कोई सफल रास्ता तो नजर नहीं आ रहा है देखना यह है कि किसान और सरकार के बीच जुपता कौन है अच्छे लिए इतना ही कल फिर लौटिंग किसे और मिल्दे पर बात करेंगे